नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नियूज अक्सप्रेस और मैं हूँ आके साथ चबी आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर क्यों आप वाददुर्गर्ण में भी किशोरों के लिए कोरोना वारास से बचा को लेकर वैक्सिनेशन शुरू हो गया है 15-18 साल के किशोरों को को वैक्सिन की पहली डोज लगाई जा रही है 28 देन बाद को वैक्सिन की दूसी डोज इन्हें लगाई जाएगी वैक्सिनेशन के लिए सुबर से ही वैक्सिनेशन सेंटर पर 15-18 साल के किशोर पहुँशने शुरू हो गय थे जिन किशोरों के माता पिता ने पहली डोज लगवाली थी वो अपने बच्चों को साथ लेकर वैक्सिनेशन सेंटर पर पहुँचे और अपने बच्चों को वैक्सिन की पहली डोज लगवाई वैक्सिन लगवाने आए किशोर भी बहुत खुश नजर आए किशोरों के लिए जो सरकार ने नियम बताए हैं भी उसमें हम को वैक्सीन जो है लगा रहे हैं खाली जो 15 से 18 साल के जो बच्चे हैं उनको खाली को वैक्सीन लगनी है जो की 28 दिन के अंतराल पे लगेगी फर्स दोज और सेगिंड दोज के बीच में 28 दिन का गैप होगा और उसके लिए हमने किशोरों के लिए अलग से एक लाइन बनवाई है यह बाकी जो फर्स जोजर सेगिंड दोज वाले जो 18 साल से उपर के हैं उनके साथ इनको नहीं रखा जा रहा है बहुत अच्छा बच्चों को आज खुशी देखने को मिली हमने बच्चे खुस हो रहे हा कि शोशल डिर सेंस का पालन करें और मास्क लगा कर आएं बच्चे खुब वैक्सिन लगवाने आ रहे हैं वाट यहां मैं अच्छा जादनी में पढ़ती हूँ और माने वैक्सिनेशन आज ही लगवाई है कि ठाकी में करोना संक्रमेंट पर दख तकूँ और उसका प्रभाव मेरे अगर करोना हो तो उसका प्रभाव मेरे उपर कम हो और मेरे माता पिता ने भी एक्सिन पाली लगवा लेथी उ ककी भी दोड़रों टोड़ों कंप्रीट ऊचेलाने लगवाने लगवा है सबको लगवाने चाहिए था कि आम क्रोना से बच सकें 11th class में Soval distancing ज़ूर यह माख लवान ज़ूर यह ज़ूर कहेंगे अब सब्सक्राइब करें Yes नई झाल